हाय फ्रेंड्स, मैं हूं TAUKIR Alam. Gonna क्या है, यानी कैसे हम वर्ड gonna का यूज करें। तो फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में हम वर्ड gonna के अलावा बहुत ऐसे वर्ड्स देखेंगे जिसे अंग्रेजी में इनफॉर्मल वर्ड या अनौपचारिक शब्द कहते हैं। तो चलिए फ्रेंड्स स्टार्ट करते हैं। फ्रेंड्स, एक वक्त हुआ करता था जब सभ्य लोग अनौपचारिक वर्ड्स के यूज से बचा करते थे, मतलब वो इनफॉर्मल वर्ड्स का यूज करना पसंद नहीं करते थे। बट मॉडर्न इंग्लिश में इनफॉर्मल वर्ड या अनौपचारिक शब्द का यूज हर कोई कर रहा, यानी इन वर्ड्स का यूज बहुत आम है जिसे आप अक्सर कॉन्वर्सेशन में सुन सकते हैं। तो चलिए फ्रेंड्स, आज बहुत सारे इनफॉर्मल वर्ड्स सीखें। वर्ड gonna का यूज गोइंग टू की जगह पर किया जाता है, जैसे I am going to help you, तो आप कह सकते हैं I am gonna help you. Friends, यहाँ पर एक बात आपको केयर करना है कि वर्ड gonna के बाद टू का यूज नहीं होता। कई बार स्टूडेंट्स gonna के बाद टू का यूज करते हैं, आप ऐसा ना करें। और फ्रेंड्स, कई बार स्टूडेंट्स वर्ड gonna के पहले इजारम लिखना भूल जाते हैं, जबकि ऐसा करना गलत है। वर्ड gonna के पहले इजारम वाइवर लिखा जाएगा और gonna के बाद टू का यूज नहीं होता है। She is going to blame me, आप इसको ऐसे कह सकते हैं she is gonna blame me. I am going to take something, तो आप कह सकते हैं I am gonna take something. Going to की जगह पर आपने gonna का यूज किया, यहां गोइंग टू की जगह पर आपने gonna का यूज किया, यहां गोइंग टू की जगह पर आपने gonna का यूज किया। आइए फ्रेंड्स, आज का अगला इनफॉर्मल वर्ड देखते हैं। हमारा अगला वर्ड है गॉटा। गॉटा का यूज have got to या हैज गॉट टू के जगह पर करते हैं। जैसा कि आप जानते हैं फ्रेंड्स, फॉर्मल वे में आप have got to या has got to plus verb का यूज आप तब करते हैं जब आपको कहना हो कोई काम करना ही करना है, यानी कोई काम करना बहुत जरूरी है, बिल्कुल नेसेसरी है, तब आप have got to या हैज गॉट टू का यूज करते हैं। जैसे मुझे जाना ही जाना है, I have got to go. मुझे यह काम करना ही करना है, I have got to do this work. मुझे आपसे मिलना ही मिलना है, I have got to meet you. मुझे उन लोगों को पढ़ाना ही पढ़ाना है, I have got to teach them. कई बार आप इस तरह के सेंटेंसेस ऐसे भी सुनते हैं, मुझे अभी निकलना है, यानी यह काम करना ही करना है, तो आप कहेंगे I have got to leave now. मुझे अभी उसे फोन करना है, I have got to call him. तो फ्रेंड्स, have got to या हैज गॉट टू का यूज हम तब करते हैं जब हमको कहना हो कोई काम करना ही करना है।
और इस वर्ड की जगह पर स्लैंग वर्ड गॉटा आता है। आइए इस बात को एग्जाम्पल में बेहतर तरीके से समझें। I have got to finish this work, मुझे यह काम पूरा करना है या मुझे यह काम पूरा करना ही करना है। तो आप कहेंगे I gotta finish this work, यानी आप have got to के जगह पर गॉटा का यूज करेंगे। जैसा कि मैंने आपको बताया, gotta means have got to या has got to. You have got to take medicine, यानी आपको दवा लेनी है या आपको दवा लेनी ही लेनी है, मतलब यह काम करना ही करना है। तो आप कह सकते हैं you gotta take medicine, यानी आप have got to के जगह पर गॉटा का यूज कर सकते हैं। यहाँ पर आपको एक बात जरूरी तौर पर जान लेना चाहिए कि गॉटा एक इनफॉर्मल वर्ड है और आप इसको रिटन इंग्लिश में यूज नहीं कर सकते, यानी गॉटा का यूज grammatically रॉन्ग है, बट spoken english में गॉटा का यूज हो रहा है और आप इसे कर सकते हैं। मेरे कहने का मतलब है फ्रेंड्स कि आप अगर एग्जाम देने वाले हैं तो आप इनफॉर्मल वर्ड्स का यूज ना करें, इसकी हद सिर्फ spoken english तक ही है। फ्रेंड्स, कई बार हमें इस तरह के सेंटेंसेस नेगेटिव बोलने पड़ते हैं, यानी हमें वहां कहना होता है कि यह काम मेरे लिए करना बहुत जरूरी नहीं है या मैं इस काम को करने के लिए फोर्स नहीं हूं। तो फ्रेंड्स, जब गॉटा वाले सेंटेंसेस नेगेटिव हो तो आप गॉटा के पहले हैवंट या हैजंट का यूज करेंगे। जैसे मुझे अंग्रेजी नहीं सीखनी है, I haven't gotta learn English. मुझे आपसे बात नहीं करनी है, I haven't gotta talk you. Gimme, इसे गिम्मी कहते हैं और इसका मतलब होता है गिव मी, जिसको आप हिंदी में मुझे दो कहते हैं। जैसे give me something to eat, मुझे कुछ खाने को दो। तो आप इनफॉर्मल वे में कह सकते हैं give me something to eat, यानी मुझे कुछ खाने को दो। Give me a cup of tea, ये एक फॉर्मल वर्ड है जिसका मतलब होता है मुझे एक कप चाय दीजिए या मुझे एक कप चाय दो। इनफॉर्मल वे में आप कह सकते हैं give me a cup of tea, और इस सेंटेंस का भी वही सेंस है जो ऊपर वाले का है। तो फ्रेंड्स, गिव मी के जगह पर आप गिव मी का यूज कर सकते हैं। जैसे गिव मी your pen, आप कह सकते हैं give me your pen. Give me 100 rupees, तो आप कह सकते हैं गिव मी 100 रुपीज। तो उम्मीद करता हूं फ्रेंड्स कि आपको गिव मी का यूज समझ में आया कि आप गिव मी का यूज गिव मी के जगह पर करेंगे। फ्रेंड्स, आज का हमारा तीसरा वर्ड है dunno. आप पहले इसका आवाज देखें, इसका करेक्ट प्रोनाउंसिएशन होता है dunno. कई बार स्टूडेंट्स इसे गलती से डोनो कह देते हैं, ऐसा करना गलत है। आप इसे dunno कहेंगे और इसका मतलब होता है don't know, यानी नहीं मालूम है या नहीं पता है।
आइए अब इसको एग्जाम्पल में देखते हैं। What is this? किसी ने पूछा यह क्या है, तो अगर आपको कहना हो don't know यानी नहीं मालूम है, तो आप इनफॉर्मल वे में कह सकते हैं dunno. जो सेंस don't know का है वही सेंस dunno का है। Don't know यह एक औपचारिक वर्ड है यानी फॉर्मल वर्ड है, और dunno एक इनफॉर्मल वर्ड है यानी अनौपचारिक शब्द है। Do you know me? क्या आप मुझको जानते हैं? तो जवाब में आया I don't know you, मैं आपको नहीं जानता हूं। तो आप don't know के जगह पर कह सकते हैं I dunno you, यानी मैं आपको नहीं जानता हूं। तो फ्रेंड्स, जहां जहां आपको don't know कहना होता है वहां आप dunno का यूज कर सकते हैं। जैसे मैं आपके बारे में नहीं जानता हूं, तो इसे औपचारिक तरीके से कहेंगे I don't know about you, और इसे अनौपचारिक तरीके से कहेंगे I dunno about you. Wanna. Friends, word wanna का यूज spoken english में बड़े जोर शोर से किया जा रहा है, यानी अक्सर आप ये वर्ड किसी न किसी के जुबान से सुनते होंगे। वर्ड वाना का मतलब होता है वांट टू या वांट अ या एन। जैसे अगर आपको कहना हो we want to leave now, अब हम यहां से निकलना चाहते हैं, तो आप इसको ऐसे भी कह सकते हैं we wanna leave now. बस आपको केयर ये करना है फ्रेंड्स कि वाना के बाद टू का यूज नहीं होता, तो कहीं गलती से आप ऐसा ना कहें we wanna to leave now. अगर आप ऐसा करेंगे तो ये गलत हो जाएगा। I want ice cream mom. कई बार बच्चे अपने माँ से कहते हैं माँ मैं आइसक्रीम चाहता हूँ, तो इसको इनफॉर्मल वे में आप ऐसे कह सकते हैं I want ice cream mom, यानी मैं आइसक्रीम चाहता हूँ। फ्रेंड्स, एंड का मतलब होता है एम not या is not या are not या have not या हैज not. यानी फ्रेंड्स, अगर आपको कहना हो I am not telling a lie, यानी मैं झूठ नहीं बोल रहा, तो आप कह सकते हैं I ain't telling a lie, यानी एम not की जगह पर आप एंट का यूज कर सकते हैं। लेकिन फ्रेंड्स याद रहे, अगर आप एग्जाम में एंट का यूज करते हैं तो हो सकता है एग्जामिनर इसको गलत कर दे, तो आप ऐसा sirf spoken english में ही करेंगे। I have not done it, मैंने इसे नहीं किया है, तो आप यहाँ पर have not की जगह पर एंट का यूज कर सकते हैं, यानी आप कह सकते हैं I ain't done it, मैंने इसे नहीं किया है। You are not a hero, आप एक हीरो नहीं हैं। तो फ्रेंड्स आप इसको ऐसे भी कह सकते हैं you ain't a hero, यानी are not के जगह पर आप एंट का यूज कर सकते हैं। तो उम्मीद है फ्रेंड्स कि आपको एंट का यूज समझ में आया। आइए फ्रेंड्स आज का अगला वर्ड देखते हैं। अगला वर्ड है ड्यू, और ये do you की जगह पर यूज किया जाता है। फ्रेंड्स आप इसके आवाज पर गौर करें, इसे हम do you कहते हैं जबकि इसे हम ड्यू कहते हैं। जैसे do you think so, क्या आपको ऐसा लगता है? तो आप कह सकते हैं do you think so, यानी क्या आपको ऐसा लगता है। फ्रेंड्स अगर आपको कहना हो do you eat rice, क्या आप चावल खाते हैं? तो आप इसको ऐसे भी कह सकते हैं do you eat rice, क्या आप चावल खाते हैं। फ्रेंड्स हमारा नेक्स्ट वर्ड है आउटा, और इसका मतलब होता है आउट ऑफ। आइए इस बात को एग्जाम्पल में समझें। I never went out of India, मैं कभी इंडिया से बाहर नहीं गया। तो यहाँ आउट ऑफ के जगह पर आप आउटा का यूज कर सकते हैं, यानी आप कह सकते हैं I never went outta India. I got 3 out of 10, तो आप कह सकते हैं I got 3 out of 10, यानी आउट ऑफ के जगह पर आप आउटा का यूज कर सकते हैं। आइए फ्रेंड्स आखिर में कुछ और इनफॉर्मल वर्ड्स देखें। वर्ड गर्ल, गर्ल के जगह पर यूज किया जाता है। वर्ड अन, वन के जगह पर यूज किया जाता है। What, what के जगह पर यूज किया जाता है। यर, your के जगह पर यूज करते हैं। या, यस के जगह पर यूज किया जाता है। कॉज, because के जगह पर यूज किया जाता। और कम ऑन, कम ऑन के जगह पर यूज किया जाता, जिसका मतलब होता है चलो। तो उम्मीद करता हूं फ्रेंड्स कि आज का वीडियो आपको बहुत पसंद आया होगा और आप इसे अपने दोस्तों को अभी शेयर करेंगे। प्लीज अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो शेयर करना ना भूलना। फिर मिलेंगे एक नए लेसन में, तब तक के लिए बाय।